Welcome friends, welcome to education channel. नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Education चैनल पे। Upsc सिविल सर्विसेज का मेंस का पेपर जो जनरल स्टडी का है वो कंडक्ट हो चुका है। उसका पेपर वन का रिव्यू भी करके I have already put on the channel. बाकी भी पेपर टू थ्री फोर उसका भी रिव्यू करके डालेंगे, एनालिसिस करेंगे। एंड पेपर वन के रिव्यू से uh, ये क्लियर है कि जो uh, बाकी जो बेसिक सब्जेक्ट्स हैं उसकी पढ़ाई करते रहना है, बेसिक जो बुक्स हैं उनसे उनसे पढ़ाई करना है, और Current affairs और एनालिसिस है उसके अगर हम टच में रहे तो बहुत ही अच्छा आंसर मेंस में हम लिख सकते हैं। और तो शुरू करते हैं आज का current affairs and newspaper analysis. और जो भी साथी नए जुड़े हैं चैनल से वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, जिससे कि जो इंपॉर्टेंट अपडेट है वो टाइमली मिलते रहे। तो let's start. अब हमारा फोकस ये रहेगा क्योंकि अब जो हमारे एग्ज़ाम्स हैं, Upsc का एग्ज़ाम जो है अब जो ट्वेंटी ट्वेंटी वन में दे रहे हैं उसका मेंस होगा सितंबर में, और बाकी जो अलग अलग एग्ज़ाम्स दे रहे हैं तो उसमें बहुत कम में सब्जेक्टिव आता है, ऑब्जेक्टिव एग्ज़ाम्स भी रहेंगे मैक्सिमम। बाकी जो आप एग्ज़ाम दे रहे हैं, बैंक के दे रहे हैं या बाकी दे रहे हैं, तो कोशिश ये रहेगी कि जो फैक्ट्स हैं उस पर भी फोकस रहे, प्रीलिम्स के हिसाब से भी तैयारी रहे और मेंस के भी। तो आंसर राइटिंग के साथ साथ जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं उन पे भी ध्यान देते चलेंगे। जैसे अब फॉर एग्जांपल एक न्यूज़ है, इसमें फैक्ट्स की बात हुई है तो ये प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। ये है एक, इससे रिलेटेड है, जुकोई वैली है यहाँ पे, और ये एक एरिया है जहाँ पे मणिपुर नागालैंड बॉर्डर पे जहाँ पे वाइल्ड फायर हुआ है और उस पर हालांकि काबू पा लिया गया है, लेकिन this is a very important part और ये इंपॉर्टेंट एरिया है, ये मणिपुर नागालैंड बॉर्डर पे है, तो ये आपको ध्यान रहे। तो ये क्वेश्चन इस तरीके प्रीलिम्स में आ सकते हैं। मेंस से रिलेटेड ये जो पहली न्यूज़ है हमारी एनालिसिस में वो है फार्मर प्रोटेस्ट से रिलेटेड। सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई फार्मर प्रोटेस्ट से रिलेटेड और सुप्रीम कोर्ट ने स्टे कर दिया है जो फार्म बिल्स हैं उनको, और एक कमेटी फॉर्म कर दिया है। कमेटी में चार लोग हैं और वो आज की न्यूज़ है, कल पेपर में रहेगा वो। तो उस कमेटी में ये है कि उस कमेटी को स्टडी करना है, दस दिन के अंदर पहले सुनवाई करना है, फिर दो महीने बाद में सुनवाई करना है। किसान जो है उससे मोर और लेस उतने ज़्यादा एग्री नहीं है, but this is the important news. ना क्वेश्चन इसमें क्या है? क्वेश्चन इसमें है कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड। कॉन्स्टिट्यूशन में क्या ये प्रावधान है, is there any provision in constitution जिसके तहत सुप्रीम कोर्ट कानून को स्टे कर सकता है? क्या स्टे करने का प्रावधान है? अगर ये प्रावधान नहीं है तो किस तरीके का प्रावधान है? जुडिशरी कोई भी कानून मेकिंग में, लॉ मेकिंग में जुडिशरी किस तरीके से रोल प्ले कर सकता है? This is my question, first question for today's mains.
पेपर टू, जो जनरल स्टडी पेपर टू का मैं अभी रिव्यू करूंगा, एक दो दिन के अंदर डालूंगा, और उसमें आप देखेंगे कि जो काफ़ी कुछ क्वेश्चंस जो मैंने यहाँ पे दिए थे आपको, थिंकिंग क्वेश्चंस, उसी लाइंस पे क्वेश्चंस आए हैं। और क्वेश्चन प्रेडिक्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो ये मैं आपको ये क्वेश्चंस दे रहा हूँ, अगर ट्वेंटी ट्वेंटी वन की आप तैयारी कर रहे हैं तो इसका मुझे आंसर आप दीजिए, इसका आंसर लिखेंगे आप कमेंट्स में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि, और इसमें थ्री सिक्सटी डिग्री एनालिसिस अगर आप कर लेंगे तो कम से कम जो मेंस अगर आप सितंबर में लिख रहे हैं तो ईजिली आप फिफ्टी से सिक्सटी नंबर का क्वेश्चन प्रिपेयर कर लेंगे जीएस में, पेपर टू, टू, पेपर थ्री यानी जनरल स्टडी टू में। क्वेश्चन मेरा क्या है, my question is very simple, judiciary के क्या पावर है, is there any power for judiciary to interfere into law making? अगर है तो वो क्या-क्या किस तरीके से इंटरफेयर कर सकते हैं, और कानून को स्टे करने का जो आपकी इसमें प्रावधान किया गया है आज के जजमेंट में, ऐसा कोई प्रावधान, is there any provision like that? अगर ऐसा प्रोविज़न नहीं है तो किस तरीके का प्रोविज़न है? तो ऑब्वियसली आप बात करेंगे, इसमें हिंट दे देता हूँ, बेसिकली जो पुराने जजमेंट्स में जिस तरीके के जजमेंट्स आए हुए हैं, चाहे केशवानंदा भारती केस हो या बाकी हो, वहाँ से आप बात करते हुए चलेंगे, इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल्स के बात करेंगे। पहले तो आप बात करेंगे कि लॉ मेकिंग है होता क्या है, फिर आप बात करेंगे कि ये पावर किसके पास है, फिर उसके बाद आप बात करेंगे कि सब्जेक्ट टू what, मतलब कोई भी अगर लॉ बनता है भारत में, it's subject to what क्या है, कोई भी कानून उठ के बना सकते हैं, नहीं बना सकते हैं, क्या-क्या उसमें पैरामीटर्स हैं, क्या-क्या चीज़ें उसमें रोक टोक हो सकती है, वो आप बात करिए। और इनफैक्ट अगर कोई कानून गलत बन जाता है या कोई कानून गलत है, ये कैसे डिसाइड होगा, ये भी आप बात करिए। तो इसमें आप बात करिए बेसिक स्ट्रक्चर वगैरह की, तो ये सब बात करिए। बहुत अच्छा क्वेश्चन मैंने आपको दिया है, इसको आंसर करिए, इसको आंसर करेंगे, सिक्सटी नंबर का क्वेश्चन आप प्रिपेयर करेंगे इसमें, और इसको करेंगे तो कम से कम पाँच नंबर के, अगर इस पूरे को अगर ढंग से आप एनालिसिस कर लेंगे, कॉन्स्टिट्यूशन के बुक खोलिए, लक्ष्मीकांत खोलिए, पूरा एनालिसिस करिए, पुराने जजमेंट देखिए और अच्छा से एक आंसर लिखिए। और इसको जब लिखेंगे तो कम से कम पाँच नंबर का प्रीलिम्स का, पाँच प्रीलिम्स के क्वेश्चन आप तैयार करेंगे, एंड then sixty number का मेंस का आंसर का तैयारी कर लेंगे इस सिर्फ इस एक क्वेश्चन से। ओके, ये एक ये फैक्ट बेस है, पीएम किसान पेमेंट वर्थ इतना इतना, ये एक, एक तो पहले फैक्ट है। तो पीएम किसान प्रोजेक्ट, तो पहले पीएम किसान क्या प्रोजेक्ट होता है ये आप देखेंगे और बताएंगे मुझे। इंपॉर्टेंट इसमें ये है कि जो पीएम किसान में जो पेमेंट हुआ है उसमें गलत पेमेंट हो गया करीब बीस लाख लोगों के लिए। तो ये कैसे हुआ है? सो ये हुआ है गलत डेटा आने से। Now this is important. अगर पबएड पॉलिटिकल साइंस आपका ये है, आपका ऑप्शनल है या जनरल स्टडी के लिए, तो आपको ये ध्यान रहे कि आ, ये किस तरीके से अगर पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन कहाँ गलत हो जाता है, ये बहुत ये एक क्लियर एग्जाम्पल है आपके लिए। तो इस एग्जाम्पल को आप नोट कर लीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अभी पबेड और पॉलिटिकल साइंस का ऑप्शनल का पेपर होना भी है और अगले साल 2021 में जो दे रहे हैं, दो चीज़ ध्यान रहे। पीएम किसान क्या होता है ये देख लीजिए। PM Kisan is the central flagship scheme to provide income support worth छः हज़ार ईयर टू फार्मिंग फैमिलीज। जो किसान है उनको छः हज़ार रुपये पर ईयर प्रोवाइड करना, ये पीएम किसान प्रोजेक्ट है। और इसमें गड़बड़ी हो गई है क्योंकि करीब 20 लाख लोग ऐसे दे दिए गए हैं जो कि एलिजिबल ही नहीं थे, इनएलिजिबल थे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इसमें हज़ार करोड़, एक हज़ार करोड़ से भी ऊपर का गड़बड़ हो गई है। तो this is very very important. तो policy policy making is one part and policy implementation is another part. और पॉलिसी इम्प्लीमेंटेशन में ये बहुत बड़ा फ्लॉ है। सो ये आपको काम आएगा जो भी अगर आप एग्ज़ाम देंगे उसके लिए, तो आप इसको नोट करके रखें दो पहलू में, ठीक है। और अगर आपका पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है, पॉलिटिकल साइंस अगर आपका ऑप्शनल है, तो इसमें आप क्वेश्चन का मुझे इस इस क्वेश्चन एक लिखिए, उसका आंसर करिए। क्वेश्चन ये है कि what are important parameters which needs to be taken into consideration for public policy implementation. Public policy implementation करने के लिए क्या क्या इंपॉर्टेंट स्टेप्स या पैरामीटर्स हैं, कैसे आप डिसाइड करें, कैसे किसी भी पॉलिसी को आप सही ढंग से इंप्लीमेंट कर सकते हैं। देखिए, ये पीएम किसान एक अच्छी पॉलिसी थी, एक अच्छी पॉलिसी थी, लेकिन देखिए, लेकिन आप इसको समझिए, एक इतनी अच्छी पॉलिसी कि आप छः हज़ार रुपये किसान को दे रहे हैं। आपने डिसाइड किया कि जो गरीब किसान है या एक तरीके के ऐसे पिछड़े हुए लोग हैं उनको आप दे रहे हैं ताकि उनका जीवन अच्छा हो, लेकिन हुआ क्या, 20 लाख ऐसे लोगों को आपने दे दिया जो कि इसके लिए एलिजिबल ही नहीं थे, गलत लोगों को दे दिया, और गवर्नमेंट को 1300 करोड़, 1000 से ज़्यादा करोड़ रुपए का नुकसान हो गया। और ये 1300 करोड़ रुपए सही लोगों तक पहुंच सकता था लेकिन नहीं पहुंचा, नुकसान हुआ गवर्नमेंट को। तो पब्लिक जो पॉलिसी है वो ढंग से इंप्लीमेंट नहीं हुई है। तो this you need to understand, this is very very important part. Corona की वैक्सीन अभी इंप्लीमेंट होने जा रही है, कोरोना वैक्सीनेशन प्रोग्राम। आप जस्ट इमेजिन करिए कि अगर वो गलत ढंग से इंप्लीमेंट हो गई, जिसको लगना उसको लगी नहीं, या गलत वैक्सीन लगा दिया, तो क्या क्या उसके इम्पैक्ट हो सकते हैं। तो आप इस इस हिसाब से आप आप समझ सकते हैं कि किसी भी पॉलिसी को इंप्लीमेंट करना कितना इंपॉर्टेंट है। So this is my question. बाकी लोग भी जनरल स्टडी का भी ये क्वेश्चन हो सकता है, तो आप इसको बताइए। This is very very important question कि पब्लिक पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन के लिए क्या क्या इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स होने चाहिए। और एक चीज़ ये ध्यान रहे, जो अभी मेंस का पेपर आया Upsc का, ये आया है, पेपर वन का एनालिसिस मैंने किया था, तो ये आउट ऑफ बॉक्स और क्रिएटिव थिंकिंग वाले लोगों के लिए एग्जाम है ये।
और जो मैं कह रहा हूँ उसको आप, उसका आंसर आप ज़रूर दीजिए। हो सकता है कि आपको आधे घंटे बैठ के सोचना पड़े, लेकिन आप अगर ये सोच लेंगे, जैसे पब्लिक पॉलिसी का क्वेश्चन अगर आप सोच लेंगे तो दो चीज़ होगी। ऐसे धीरे धीरे अगर ऐसे 20 30 40 क्वेश्चन आप सोच लेंगे जो मैं आपको दे रहा हूँ, तो आपकी थिंकिंग एबिलिटी डेवलप हो जाएगी। और दूसरी चीज़ ये है कि अगर आप इसमें थोड़ा रिसर्च कर लेंगे तो आपके पास मटेरियल बहुत इकट्ठा हो जाएगा थिंकिंग वाली, क्योंकि कई क्वेश्चन इस बार थिंकिंग एबिलिटी के थे कि कस्टम ट्रेडिशन से रिलेटेड और इस तरीके कई क्वेश्चन थे जहाँ पे आपको ऑन the spot सोचना था और आपको आंसर देना था। So this is very important question I have given you to think and to become creative, तो आप उसका आंसर दीजिएगा। ये कोरोना वाली मैंने आपको बताई है कि 11 मिलियन डोजेस कोविशील्ड की आ गई हैं, अब इनका इंप्लीमेंटेशन होना है। इसमें फैक्ट क्या है, फैक्ट आप ये रखिएगा कि सेरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया से 11 मिलियन डोजेस लिए हैं, 210 रुपये कीमत पे लिया गया है। तो ये आपका फैक्ट हो गया। एनालिसिस क्या हो गया, एनालिसिस ये है कि वैक्सीनेशन प्रोग्राम रोल आउट हो चुका है और इसको सक्सेसफुल बनाना है। तो इसका भी क्वेश्चन उसी में है, पब्लिक पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन के क्या क्या पॉइंट्स होने चाहिए उसमें आप उसको बताएंगे। Now this is important, ये एक न्यूज़ है, ये जे एंड के से रिलेटेड है। ये है अराउंड थर्टी इयर्स बैक किडनैपिंग हुई थी, आ, उसमें जो Jammu and Kashmir liberation front है, यासीन मलिक, उनको आ, बनाया गया है। रुबैया, रुबैया सईद जो थी, इनका किडनैपिंग हुई थी और उसके बदले में पांच जो टेररिस्ट थे उनको छोड़ा गया था। ना हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या, हमारे लिए दो तीन चीज़ इसमें इंपॉर्टेंट है। दो तीन चीज़ आप समझ लीजिए। एक तो सीबीआई के बारे में कहा है, एक है आरपीसी। आरपीसी क्या होता है, रणवीर पीनल कोड। जब तक ये था 370 धारा थी जे एंड के में, तो रणवीर पीनल कोड वहाँ पे चलता था, not IPC, Indian penal code नहीं चलता था। Now question is कि what is Ranbir penal code, वो क्या है, किनके नाम पे था, जो राजा थे क्या थे, आप उसको बताइए मुझे कमेंट में। छोटा सा क्वेश्चन है, आप उसका आंसर करिए। नेक्स्ट is TADA act, कि टाडा, टाडा एक्ट के तहत भी इसमें दिया गया है जो सजा हो रही है। ना इसमें इंटरेस्टिंग ये है कि जो एक्यूज थे, जो सह एक्यूज थे, मतलब जो इसमें एक्यूज थे, उनके सिर्फ एविडेंस पे इनको पनिश किया जा रहा है, मतलब इनको मुलजिम बनाया जा रहा है, चार्ज फ्रेम किए जा रहे हैं। तो ये टाडा एक्ट जो है वो इतना खतरनाक था कि अगर आपका, अगर कोई व्यक्ति जो खुद इसमें मुलजिम है, अगर वो भी गवाही दे देता है कि एक्स वाई जेड वो भी इसमें शामिल थे क्राइम में, तो वो मान, वो एविडेंस के रूप में काउंट होगा। कौन से सेक्शन के तहत? सेक्शन 15 के तहत। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये टाडा एक्ट के तहत ये प्रोविज़न था। अब तो ये ऑलमोस्ट रिपील टाइप हो चुका है। तो this is very important. दो तीन चीज़ें इसमें, एक आरपीसी क्या है, टाडा क्या है, ये इसकी ये आपको देखने की आवश्यकता है।
ओके, ये प्रोजेक्ट था, पार्लियामेंट प्रोजेक्ट था विस्टा प्रोजेक्ट। इसके बारे में मैंने बात भी किया था पहले, विस्टा प्रोजेक्ट के बारे में, जो कि पूरा पार्लियामेंट रिनोवेट होना है, पूरा बनना है। और पार्लियामेंट हमने काफ़ी इस, इस विषय में बात किया था। I had given a question also. Now it has been cleared by Supreme Court. Vista project Supreme Court से क्लियर भी हो चुका है और एक हेरिटेज कंजर्वेशन कमेटी थी उससे भी पास हो चुका है। सो जो प्रोजेक्ट है अब वो आगे बनेगा। ओके, now तो विस्टा के रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चंस मैंने आपको दिए थे कि क्या उसमें होगा, और उस समय हमने डिस्कस किया था कि कितने number of MPs and MLAs वो बढ़ने हैं। तो that I have already given you. Now this is the question I was talking about. ये फैक्ट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, होपफुली आपने देख लिया होगा। और ये है कि Dzukou valley situated at an average altitude of 2452 metres and is a popular trekking destination. तो ये आपको याद रहे, ये प्रोबेबल आपका क्वेश्चन कहीं पे भी आ सकता है। Okay okay now next is regarding editorial analysis के ऊपर है। सो दिस इज इंपॉर्टेंट. पहला है ये है यूनेस्को से रिलेटेड और Education से रिलेटेड है। तो इसमें ये है इंपॉर्टेंट, दो तीन चीज़ें आपको समझने की आवश्यकता है इसमें कि ये है कि यूनियन Education मिनिस्ट्री है, उन्होंने ये कहा है कि जो बच्चे हैं उनको फेल नहीं करना है, मतलब कंप्लीटली फेल नहीं कर देना आंख बंद करके, और अगर थोड़ा बहुत भी अगर वो लायक हैं तो उनको अगले क्लास में प्रमोट कर देना है। ये क्यों क्या है, क्यों कहा है मिनिस्टर, Education मिनिस्ट्री ने? वो इसलिए कहा है कि कोरोना की वजह से सही ढंग से क्लासेस भी नहीं हुई है और बच्चों की पढ़ाई में इफेक्ट हुआ है, तो किसी कोई भी बच्चा इस साल फेल नहीं होगा मोर और लेस। तो ये एक पॉलिसी लाई गई है और ये पॉलिसी बहुत सही है, ऐसा बताया जा रहा है कि बहुत अच्छी पॉलिसी है, ऐसा राइटर कह रहे हैं। आप भी मानेंगे कि ये पॉलिसी सही है, क्योंकि जब क्लास ही नहीं हुई तो उसमें डिटेन करने का फ़ायदा नहीं है और क्लास में सेम क्लास में रोकने का ही फ़ायदा नहीं है, क्योंकि एक ईयर ख़राब हो जाएगा। नाउ अब इंपॉर्टेंट क्या है इसमें? इंपॉर्टेंट ये है कि यूनेस्को की बात करते हैं इसमें। तो पहले आप ये बताएंगे कि what is UNESCO और यूनेस्को का Education में क्या योगदान रहा है। यूनेस्को यूनाइटेड नेशन की संस्था है, ऑर्गेनाइजेशन है। Now you have to tell me कि यूनाइटेड यूनेस्को तो ठीक है, first you write me what is UNESCO and then you write what role UNESCO plays in terms of education. तो Education के लिए क्या काम करते हैं। अब यूनेस्को का एक एस्टिमेट है कि 320 मिलियन स्टूडेंट जो हैं वो पूरे वर्ल्ड में वो uh, वो हो, वो हो जाएंगे, वे locked out of schools globally, मतलब स्कूल नहीं जा पाए कोरोना की वजह से। और साउथ और वेस्ट एशिया में ये नंबर सबसे ज़्यादा थे और अफ्रीका में भी ये नंबर काफ़ी ज़्यादा थे। और उसी के साथ में कि इंडियन स्कूल Education जो है वो भी काफ़ी ज़्यादा इससे इम्पैक्ट हुआ है because of the corona.
एंड then again ये भी है कि इकोनॉमिक कंडीशन की वजह से काफ़ी लोग अपने बच्चों को इकोनॉमिक पैसे ना होने की वजह से स्कूल्स वगैरह में नहीं भेज सके या या जो ई स्कूल्स चले उसमें भी शामिल नहीं कर पाए। काफ़ी बच्चों के पास लैपटॉप वगैरह नहीं है तो उससे वो ई लर्निंग भी पढ़ाई नहीं कर पाए, तो ये भी इम्पोर्टेंट है। फिर उसमें ये बात करते हैं कि जो इसमें भी स्टूडेंट्स में भी जो लड़कियों की गर्ल्स स्टूडेंट्स की जो संख्या है वो ज़्यादा इम्पैक्ट हुई है। एक छोटा सा इसमें फैक्ट है, स्मर्ग समग्र शिक्षा स्कीम। तो ये जो समग्र शिक्षा स्कीम है ये क्या होता है आप लिखेंगे कमेंट में, ये फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, ये आ सकता है तो आप देखेंगे। एक और इसमें राइटर कहते हैं कि जो Education है इंडिया में वो सेस के माध्यम, जो टैक्स पे जो सेस लगाया जा रहा है उससे उसकी फंडिंग हो रही है, जो आ, जो राइट टू Education एक्ट है उस वो उसको कवर किया जा रहा है। तो ये कई मेजर चीज़ें बताई गई हैं इसमें। और भी ये है कि हेल्थ की वजह से रूरल एरिया में भी इम्पैक्ट है, मतलब अर्बन और रूरल में अलग अलग है। अर्बन में बच्चे तभी भी स्कूल जा रहे हैं, रूरल एरिया में और Education इम्पैक्ट हुआ है, और इकोनॉमिक रीजंस की वजह से इम्पैक्ट हुआ है, पॉवर्टी गरीबी की वजह से इम्पैक्ट हुआ है। और दूसरा ये है कि जो वैक्सीनेशन प्रोग्राम जो अब चल रहा है तो ये भी क्लियर नहीं है कि सभी बच्चों को इसमें टीका लगेगा। तो ये कई इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम्स रही Education सेक्टर में जो कि इम्पैक्ट हुआ है। Now my my question, I have already asked you question, two questions I have asked you कि यूनेस्को का क्या है and then what role UNESCO plays in terms of education. So you write on this both the points. Okay, now next opinion related to international relation. International relation से रिलेटेड है। न्यूज़ ये है कि सऊदी अरेबिया, मैंने पहले बताया था कि सऊदी अरेबिया और इनका ग्रुप था, Saudi Arabia, UAE, Bahrain, Egypt, इनका ग्रुप है जो कि मोस्टली सुन्नी मुस्लिम है, और इनकी डिप्लोमेटिक रिलेशन कतर के साथ में इन्होंने ब्रेक कर लिया था 2017 में अपना ग्रुप बना के। कतर के साथ क्यों ब्रेक कर लिया था? क्योंकि जो कतर जो कंट्री है इसकी टर्की और ईरान के साथ में अच्छी अच्छी इनकी डिप्लोमेटिक रिलेशन था। दो चीज़ थे कि कतर जो है अल जजीरा अल जजीरा के साथ एक टीवी नेटवर्क है उसको फंड करता है, और टर्किश मिलिट्री बेस उसको अलाउ कर दिया था कतर में, दोहा है कतर में, उसको अलाउ कर दिया था, और ईरान के साथ में भी डिप्लोमेटिक रिलेशन अच्छे रखे थे। सऊदी अरेबिया और बाकी उनके जो अलायंस थे उनको ये वो नहीं था, पसंद नहीं था, तो they had kept demand that Qatar ये सब चीज़ें बंद करे, then they will start diplomatic relation. लेकिन ऐसा हुआ नहीं और ईरान को उससे उल्टा फ़ायदा हुआ because Iran के ऊपर यूएस सैंक्शन था। लेकिन हुआ क्या कि यूएई और सऊदी ने कतर का, कतर की जो एयर स्पेस था वो बंद कर दिया कतर फ्लाइट्स के लिए। तो उसके लिए Iran allowed its air space for Qatar airplanes to use it.
तो उससे ईरान की इकोनॉमी को भी फ़ायदा हुआ। सो बेसिकली कुल मिला के ये हुआ कि ये मिडिल ईस्ट में ही आपस में ही जो लड़ाई रही, सऊदी अरेबिया यूएई को ये लगा था कि कतर को कंट्रोल करने के लिए ये डिप्लोमेटिक रिलेशन उन्होंने ख़त्म किए थे, एक तरीके से कम किए थे, लेकिन उसका फ़ायदा जो पॉइंट्स उनके थे कि टर्की और ईरान को उसका फ़ायदा ना मिले, वो स्ट्रांग ना हो जाए, लेकिन वैसा नहीं हुआ। नाउ अब दोबारा दोनों के बीच में डील हुई है और कतर के साथ में जो रिलेशन है वो सही हो गया है। अब इंपॉर्टेंट दो तीन चीज़ें होने जा रही है। दो तीन चीज़ें ये होने जा रही है कि अमेरिका में चेंज हो गए हैं, प्रेसिडेंट चेंज हो गए हैं, नए प्रेसिडेंट आ गए हैं। आर ट्वेंटी ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी को चार्ज भी ले लेंगे वो। तो उसके बाद ईरान के साथ न्यूक्लियर डील है वो रीनेगोशिएट करेगा यूएस। तो उससे बाकी जो कंट्रीज़ हैं उनको ये डर है कि ईरान और पावरफुल वहाँ पे हो जाएगा। तो उन्होंने कतर को जो साइडलाइन किया था उसको हटा दिया है और अपने कोशिश किया है कि कतर के साथ में अच्छे रिलेशन रहे। तो एक एक तरीके का ये डेवलपमेंट है। अब हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है ये पूरी न्यूज़? हमारे लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि मिडिल ईस्ट है। मिडिल ईस्ट में already I have told you that Middle East में तीन चार चीज़ें हैं। एक तो इकोनॉमी है, दूसरा इंडियन डायस्पोरा है, काफ़ी रहता है। और अच्छा, मैंने मैं पेपर थ्री खैर मैं करूँगा रिव्यू तो उसमें बारे में बात करूँगा। काफ़ी क्वेश्चंस वैसे आए हैं जो डायस्पोरा के ऊपर, कई जो मैंने पॉइंट्स बताए थे आपको इंटरनेशनल रिलेशंस पे कई आए हैं। I hope Bangladesh, Pakistan इन सब से रिलेटेड आए हैं क्वेश्चंस, बॉर्डर इश्यूज वगैरह कई क्वेश्चंस मैंने आपको दिए भी थे, तो उसका रिव्यू मैं करूँगा। बट ये जो मैं बता रहा हूँ इसको ध्यान रहे, पॉइंट्स आपको ध्यान रहे कि एक तो इंडिया की इकोनॉमी उससे इम्पैक्ट होती है, दूसरा ऑयल बेस्ड इकोनॉमी है ये सारे, चौथी चीज़ ये है कि कल्चरल रिलेशन बहुत अच्छे हैं because वहाँ पे भी मुस्लिम्स हैं, इंडिया में भी हैं, तो एक टाई एक अच्छा एक रिलेशनशिप भी है। दूसरा ये है कि इंडिया के काफ़ी लोग वहाँ पे रहते हैं, तो वन पार्ट हो गया। दूसरा वहाँ से काफ़ी पैसा भी भेजते हैं, फॉरेन रेमिटेंसेस आते हैं, that is important. और ऑयल के लिए इंडिया डिपेंडेंट है इन काफ़ी गल्फ़ कंट्रीज़ पे, तो that is important. फिर ये है कि इंडिया के कई बिजनेसमैन हैं, उनका पैसा भी वहाँ पे लगा हुआ है, इन्वेस्टमेंट्स भी है दुबई में और बाकी एरियाज़ में, तो इंडिया के इंडस्ट्रीज़ के लिए भी इम्पोर्टेंट है। बाकी इंडिया के जो बिजनेसेस हैं उनके लिए मार्केट भी है मिडिल ईस्ट, काफ़ी एक्सपोर्ट भी रहता है, काफ़ी हमारे जो ये पूरे गल्फ़ कंट्रीज़ हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्टनर्स भी हैं इन टर्म्स ऑफ ट्रेड, वो भी हैं। तो ये कई सारे पॉइंट्स मैंने आपको बता दिए। तो इसीलिए यहाँ की जो हैपनिंग है, यहाँ के जो एक तरीके के स्ट्रेटजिक इंपॉर्टेंस का एरिया है, so whatever is happening over there in strategic sense, उसके लिए उस पर नज़र रहना बन, बने रहना बहुत इंपॉर्टेंट रहता है हमारे लिए। So that's why I have told you everything. ये एक आर्टिकल है, ये आर्टिकल है, इसमें आ, एम के नारायण ने इन्होंने लिखा है पिछली गवर्नमेंट से संबंधित है तो काफ़ी थोड़ा नेगेटिव लिखा है। कुछ पॉइंट्स हैं वो ठीक है, लेकिन काफ़ी कुछ नेगेटिव लिखा है। तो कभी भी याद रहे, कभी भी कोई आर्टिकल आप अगर पढ़े तो उसको एज इन नहीं ले ले एज इन नहीं ले लेना है। और ये ध्यान रहे, ये एक बार ज़रूर देखना है कि जो लिख रहे हैं आर्टिकल वो कौन है, और अगर वो गवर्नमेंट किसी पॉलिटिकल पार्टी से एसोसिएटेड है या किसी पर्टिकुलर गवर्नमेंट से एसोसिएटेड है तो वो उसी हिसाब से होगा। जो गवर्नमेंट से रिलेटेड है वो गवर्नमेंट के सिर्फ अच्छी चीज़ें लिखेगा, और जो एंटी गवर्नमेंट है वो सिर्फ गवर्नमेंट की बुराई करेगा। तो हमें द, द, दोनों चीज़ों को ध्यान रखना है, हमें बैलेंस लिखना है। और ये आर्टिकल में से हम बस दो तीन पॉइंट अपना लेंगे अपने काम की चीज़, और बाकी चीज़ें हम इग्नोर करेंगे because ये एंटी पिछली गवर्नमेंट से रिलेटेड है तो ये ऑब्वियसली गवर्नमेंट के खिलाफ लिखेंगे। तो जब तक हम हमें गवर्नमेंट दूसरे पक्ष ना सुन ले तो हम कोई कुछ ज़्यादा कंक्लूड नहीं कर सकते हैं, लेकिन हम लोग अपना माइंड अप्लाई करके कुछ पॉइंट्स इसमें से ले सकते हैं। तो इन्होंने लिखा है कि 2021 में क्या-क्या फॉरेन पॉलिसी प्रायोरिटीज़ हैं। तो इन्होंने जनरली चाइना की काफ़ी बड़ाई की है कि चाइना बहुत पावरफुल हो जाएगा, ये हो जाएगा। तो उसमें यूरोपियन यूनियन के साथ एक डील हो रही है, उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो but that is not our point, हमारा कंसर्न वो नहीं है। हमारा और फिर इंडिया को बताया कि इंडिया में बहुत प्रॉब्लम है और इंडिया बिल्कुल ही ख़त्म हो गया इस टाइप का, but that is not true. India की काफ़ी अच्छा काम किया है। जो इन्होंने पॉइंट्स इसमें नहीं लिखे हैं वो पॉइंट्स ये हैं कि एक तो डब्ल्यू एच ओ ने इंडिया की काफ़ी वो की है। सेकंड चीज़ इंडिया ने खुद की वैक्सीन बना ली है, local vaccine India vaccination programme कर शुरू कर दिया है, एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है वर्ल्ड में, तो हमें उस पर फोकस करना है। इंडिया की बाकी कंट्रीज़ के साथ भी रिलेशन इज़ रियली गुड, तो ये सब चीज़ें ध्यान रखनी है हमें, सिर्फ चाइना पे कॉन्सेंट्रेट नहीं करना। China is obviously our adversary, और लेकिन ये भी ध्यान रखना है कि China is not zero sum game. ये ध्यान रहे, ये ध्यान रहे कि चाइना लद्दाख में ठीक है प्रॉब्लम है मिलिट्रीली, लेकिन वहाँ पे भी स्टेटस को बना हुआ है, that is one part. But economic जो इम्पैक्ट है, इकोनॉमिक जो ट्रेड है, that is still going on. China के साथ आज भी हमारा इकोनॉमिक ट्रेड चल रहा है और अपनी शर्तों पे चल रहा है, तो that is one part. Nepal के साथ हमारे हमारे इश्यूज हुए हैं, that is that is true. Nepal के साथ डिप्लोमेटिक uh, जो टेंशन है वो बढ़ी है और एक तरीके से uh, एक चैलेंज है, तो वो हम इसमें से लेंगे। पाकिस्तान के साथ uh, कुछ नई चीज़ नहीं है, पाकिस्तान के साथ टेररिज्म और ये सारे इश्यूज जो हैं that is still there. Afghanistan में अफगानिस्तान में इंडिया जितना कर सकता है, जो उसके डेवलप इनिशिएटिव्स हैं that India is doing, और since India is not sending it troops, अगर हम अपने ट्रूप्स वहाँ पे नहीं भेज रहे हैं तो that is also a different, एक तरीके से हमारा एक अलग स्टैंड हमने लिया है, because American forces wanted कि इंडिया अपनी फोर्स uh, अफगानिस्तान में भेजे, लेकिन इंडिया का स्टैंड था कि इंडिया दूसरे की ज़मीन पर डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं होगा। एंड अफगानिस्तान गवर्नमेंट और तालिबान के बीच में ऑलरेडी दोहा कतर में जो बातचीत है वो चल रही है, uh, बीच बीच में उसमें सीज़ फायर भी uh, होता है और फिर बीच में लड़ाई शुरू हो जाती है, that is also true. तो कई सारे पॉइंट्स है, चैलेंजेस हैं, but still India is doing good. European countries के साथ भी सही चल रहा है। Then there is a Quad also, Quad में भी हमने अपना अच्छा कंट्रीब्यूट किया है। तो मिक्स ऑफ मिक्स बैग है in terms of diplomacy, it has been the mix bag. And हम ये आर्टिकल में से जो चीज़ है हमने ले लिया, बाकी हम नेगेटिव में नहीं जाएंगे अनटिल अनलेस हम गवर्नमेंट की बात सुने। कभी भी आप कहीं भी आर्टिकल पढ़िए, ये हरदम ध्यान रखिए कि आपको सुनना, अगर दो चार जगह से सुनिए लेकिन लिखिए वही जो आपको सही लगे, गलत चीज़ें नहीं लिखनी है, नेगेटिविटी में नहीं रहना है। नेगेटिविटी नो वन लाइक्स, ना आपको एग्जामिनर उसको लाइक करेगा। बहुत सारी अच्छा, बहुत अच्छा इंडिया ने किया है बहुत सारे फ्रंट्स पे, इन स्पाइट ऑफ प्रॉब्लम, क्योंकि प्रॉब्लम्स तो बहुत सारी है ही, ग्लोबल लेवल पे बहुत सारी प्रॉब्लम रहेंगी, because every one, every one is fighting for same thing. मतलब जो इकोनॉमी है हर कोई चाहता है कि नंबर वन बन जाए, लेकिन हमें नंबर वन बनने के लिए सब people have to put the effort. और बहुत सारी गलतियाँ दूसरों की भी हैं। अमेरिका ने पहले चाइना को बढ़ने दिया, पूरा मार्केट कैप्चर करने दिया, now China is a big manufacturing giant, तो वो भी बात सही है। But India is also doing good in services sector, और इंडिया की इकोनॉमी भी उतना कॉन्ट्रैक्ट नहीं की जितना प्रेडिक्ट किया गया था। Only seven percent, around seven percent is going to contract. तो बहुत सारी चीज़ें हैं। Plus India has such a huge population, in spite of that India is doing good. लेकिन कई चैलेंजेस हैं, कोई रियल फैक्ट्स भी हैं, माइग्रेशन इशू रहा और ग्रोथ जो है एक इशू रहा है, तो इश्यूज रहेंगे। लेकिन उसका ये भी है कि इंडिया को जो कंपनीज हैं उनको अट्रैक्ट करना पड़ेगा एंड कंट्री में मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पे काम करने की आवश्यकता है, जिसके लिए गवर्नमेंट मेक इन इंडिया या ऐसा प्रोग्राम चला रही है, बट उसमें काफ़ी कुछ करना है। तो एक बैलेंस आंसर आपका रहना चाहिए कि ठीक है प्रॉब्लम्स are there, but जो अच्छी चीज़ें हैं वो भी, जो पॉजिटिव चीज़ें हैं that also you have to write, and in the end you conclude your answer with a positive outlook कि इंडिया की ग्रोइंग, uh, सबसे बड़ी यंग पॉपुलेशन इंडिया की है, सबसे बड़ा स्किल वर्कफोर्स इंडिया का होने जा रहा है कमिंग ईयर्स में, तो उसका इंडिया को ज़रूर लाभ मिलेगा। जो डेमोग्राफिक डिविडेंड है उसका ज़रूर इंडिया को uh, लाभ मिलने वाला है। और प्लस स्टेबिलिटी is there, क्योंकि पहले कॉलिजन गवर्नमेंट थे लेकिन अब कॉलिजन गवर्नमेंट नहीं है, स्टेबल सिंगल पार्टी एक तरीके से गवर्नमेंट है, पॉलिसी मेकिंग is there है। तो बहुत सारा एडवांटेजेस भी हैं इंडिया को, बट होपफुली Let's hope कि इंडिया जो है जो इस 2021 के बाद से अच्छा करे, कोरोना वंस इस कोरोना एंड्स। और दूसरी चीज़, साइंस एंड टेक्नोलॉजी में बहुत बड़ी अचीवमेंट है अगर इंडिया खुद की वैक्सीन बना ले रहा है। एक टाइम था जब डब्ल्यू एच ओ और वेस्टर्न वर्ल्ड पे इंडिया को डिपेंड होना पड़ता था हर छोटी चीज़ पे साइंस और टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट के लिए। बट अगर मेडिकल फील्ड में अगर इतना बड़ा अगर इंडिया अचीवमेंट कर ले रहा है, it's a big achievement. अगर जो सी आई ए और सेरम इंस्टीट्यूट ने वैक्सीन बना लिया लोकल, तो क्योंकि दो सौ रुपये पे अगर आपको वैक्सीन अवेलेबल हो रही है, अगर कोरोना की वैक्सीन अगर दो सौ रुपये पे अगर आपको मिल रही है दो सौ रुपये पे, तो it's a big big achievement. और इस अचीवमेंट को सेलिब्रेट करना चाहिए और अपने साइंटिस्ट के अगर अच्छा जो काम कर रहे हैं, चाहे साइंटिस्ट हो, चाहे इंजीनियर्स हो, चाहे डॉक्टर्स हो, तो उनको अप्रिशिएट करना चाहिए। तो ये जो आर्टिकल लिखा है ये थोड़ा गलत आर्टिकल है इस तरीके के, क्योंकि कई पेपर होते हैं इस तरीके के एनकरेज करते हैं इस तरीके के attitude, but that is I don't think it's good, क्योंकि अपने साइंटिस्ट को, अपने आर्म फोर्सेस को डिस्करेज करना is not good. Challenges accept करना चाहिए। ऑब्वियसली लद्दाख में चैलेंजेस था, बिल्कुल चैलेंजेस था, लेकिन आर्मी ने हमारे आगे नहीं बढ़ने दिया। एक बार बस गलवान वैली में हमारे कुछ शोल्डर शहीद हुए, लेकिन उसके बाद इंडियन आर्मी ने मोर्चा ले लिया और गवर्नमेंट ने भी बहुत ही फास्ट तरीके से रफाल को इंडक्ट किया। और रफाल को इंडक्ट करने का ये हुआ कि चाइना वहाँ से आगे नहीं बढ़ पाया। एंड then फिर क्वाड के माध्यम से काफ़ी एक्सरसाइजेस इंडिया ने की है, पूरे इंडियन ओशियन में कई एक्सरसाइज हुए, मालाबार एक्सरसाइज हुआ अमेरिका के साथ, चाइना, ऑस्ट्रेलिया के साथ, जापान के साथ, सबको इन्वॉल्व किया। तो ये इंडिया की एक तरीके से जीत है कि चाइना जो है उसका एडवांटेज नहीं ले पाया, लेकिन अदरवाइज चाइना का बहुत बड़ा प्लान था। ये भी थ्योरी है कि China had very big plan to capture lot of area, लेकिन वो चीज़ हमारी आर्मी ने वो होने नहीं दिया। हमारे जो स्ट्रेटजिक थिंकर्स थे, प्लानर्स थे, उन्होंने उस चीज़ को होने नहीं दिया। और जिस तरीके से हमने डिप्लोमेसी सही टाइम पे सही लोगों को इंगेज किया, और आपको ध्यान होगा कि उस समय चाहे एस सी ओ की मीटिंग हो रही हो, शंघाई कॉपरेशन की, उसमें भी इंडिया गया, अपनी आवाज़ उठाई, या फिर आ, अमेरिका से इंगेज करना हो तो वो भी इंगेज किया, ऑस्ट्रेलिया, जापान सबके साथ इंगेज किया और सही फोरम पे इंडिया ने चीज़ों को उठाया। तो ये इंडिया की एक तरीके से जीत है। तो आपको बिल्कुल ध्यान रहे, कोई भी आर्टिकल से नेगेटिविटी नहीं आने देना है। Okay, now this is now बड़ी इंटरेस्टिंग थिंग। ये आर्टिकल है, रिलेटेड है, एक स्टेटमेंट दिया था कमल हासन, इनकी पार्टी है तमिलनाडु में, इन्होंने कहा था कि जो महिलाएं हैं जो डोमेस्टिक काम करती है, घर में काम करती है, उसके लिए उनको पेमेंट किया जाए, उनके लिए पे मिले। जैसे आदमी बाहर काम करता है तो वैसे ही महिलाओं को भी घर में जो काम करती हैं उसके लिए कोई स्टाइपेंड या कोई पे मिलना चाहिए। ना ना ये इसमें अलग अलग मत है। तो मेरा क्वेश्चन आपको ये रहेगा, इसमें कुछ फैक्ट्स हैं, कुछ फैक्ट्स दिए हैं कि कितने लोग काम करते हैं। तो इसमें एक फैक्ट दिया है कि 90 परसेंट घर में मैक्सिमम महिलाएं काम करती है और पुरुष कुछ परसेंट ही काम, पुरुष जो है घर पे काम करते हैं। तो इस तरीके का है ये।
Now my question is directly to you कि आप में what's your opinion regarding this, आपका क्या ओपिनियन है इसके बारे में, that you have to write, ये, ये जो कॉन्सेप्ट है इसके बारे में। Now this is regarding Cuba, Cuba से रिलेटेड है ये, तो इसमें ये प्रीलिम्स का प्रोबेबल क्वेश्चन हो सकता है। तो आप जाएंगे and then you tell me about Cuba कि क्यूबा की कैपिटल क्या है, क्यूबा की करेंसी यहाँ पे दिख रही है क्यूबन पिसो। तो you tell me कि क्यूबा है कहाँ पे, इसके अगल बगल कौन सी कंट्रीज़ हैं और क्या इसका कैपिटल है। सो, इतना काफ़ी अगर आप इतना पढ़ लेंगे। नाउ ये बहुत एक इंटरेस्टिंग है, इसमें इंटरेस्टिंग ये है कि जो स्टेट, अ, हैदराबाद आंध्र प्रदेश में, अ, जो स्टेट इलेक्शन कमीशन है उन्होंने, अ, इलेक्शन कंडक्ट करवाने वाले थे, लेकिन उस, अ, इलेक्शन को जो कोर्ट है सिंगल बेंच, उन्होंने उसको हाई कोर्ट ने उसको कैंसिल कर दिया, मतलब उस पर स्टे कर दिया। ना my question is again regarding this कि इस तरीके का स्टेट इलेक्शन कमीशन के डिसीजन को is there any provision. State election commission क्या होता है पहले तो, what is state election commission, इसमें क्या-क्या लोग होते हैं। And the second question is कि स्टेट इलेक्शन कमीशन के पावर में, अ, जुडिशरी किस तरीके से इंटरफेयर कर सकता है। ये दो क्वेश्चंस है that I want to ask you. दूसरा चीज़ है, एक यहाँ पे, अ, स्टेट इलेक्शन कमीशन ने उसके जो जॉइंट डायरेक्टर है उनको डिस्चार्ज कर दिया, हटा दिया। तो वो दो आर्टिकल का नाम है यहाँ पे, 243 के एंड 344, 324 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। तो दोनों आर्टिकल्स आप देखिएगा, बताइएगा कि what is 243 के एंड 324। तो बोथ आर इंपॉर्टेंट आर्टिकल, तो आप उसके बारे में जरूर आंसर करिए। नेक्स्ट जनरिक न्यूज़ है farmer law and everything related, we won't talk much about that. अ, यहाँ पे ये एक न्यूज़ है व्हाट्सएप से रिलेटेड कि व्हाट्सएप के अल्टरनेटिव देखे जा रहे हैं, कोई सिग्नल भी है, टेलीग्राम पे भी स्विच हो रहे हैं, थ्रीमा पे स्विच हो रहे हैं, स्पाइक पे, ये अलग-अलग, अ, ऐप्स हैं। तो ये ऐप आपको ध्यान रहे, प्रीलिम्स में आ सकता है, टेलीग्राम, सिग्नल, स्पाइक, थ्रीमा, सेशन, ये अलग-अलग ऐप बने हुए हैं। और because of the privacy policy of WhatsApp लोग, अ, there is a call that people should migrate to different, uh, apps, seat, uh, peer to peer app जो है उस पर हो जाए because of the privacy issue. तो हम इस पर अलग से एक सेशन करेंगे, ये whole science and technology session पे। बट एज ऑफ now आपको प्रीलिम्स के लिए सब ऐप्स के नाम मैंने आपको बता दी, वो आपको मोर और लेस याद रहे। और रीज़न क्या है, रीज़न ये है कि प्राइवेसी पॉलिसी अपडेट हो रही है। दिस इज रिगार्डिंग इम्पीचमेंट कि ट्रंप को इम्पीचमेंट महाभियोग जो है वो चलाए जाने की बात है। तो वो अमेरिका में बहुत बड़ा एक, अ, इंसिडेंट हुआ था कि कैपिटल उसकी जो बिल्डिंग थी उस पर अटैक एक तरीके से हो गया था। My question is not regarding America, my question is regarding India कि जो इम्पीचमेंट, अ, प्रोसेस है, आप आंसर सिंपल दीजिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन मैं पूछ रहा हूँ कि इंडिया में जो इम्पीचमेंट है, इंडिया में जो इम्पीचमेंट या महाभियोग जिसे बोलते हैं, इसका प्रोविज़न किन किन पदों के लिए है, किन पोस्ट्स के लिए इम्पीचमेंट की प्रोविजंस दिए गए हैं और क्या उसकी प्रक्रिया है, आप बताइए। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन मैंने पूछा है क्योंकि इसको आपको, इसको ढूँढने के लिए आपको कई आर्टिकल पता होने चाहिए। मैंने ये आपसे नहीं पूछा कि राष्ट्रपति का इम्पीचमेंट कैसे हो सकता है, मैं आपको इस सिंपल क्वेश्चन पूछ रहा हूँ कि इम्पीचमेंट की प्रक्रिया भारत में कौन-कौन से पोस्ट्स के लिए, कौन-कौन से पदों के लिए है और उसका तरीका क्या है, तो आप ये बताइएगा। ओके, बाकी जनरल क्वेश्चन जनरिक है, चाइना है, ईरान है, आई I am sure ये सब आप मैप में ज़रूर देखे रहिएगा कि ईरान कहाँ पे है, साउथ के साउथ कोरिया कहाँ पे है, साउथ कोरिया के अगल बगल क्या है। इसमें नॉर्थ कोरिया से रिलेटेड न्यूज़ है, तो नॉर्थ कोरिया से रिलेटेड न्यूज़ है तो आप नॉर्थ कोरिया देख लीजिए, उसकी कैपिटल देख लीजिए, साउथ कोरिया उसकी कैपिटल सियोल, ये पता होना चाहिए, मैप में पता होना चाहिए। मैप एक बार ज़रूर देखिए कि सियोल कहाँ पे है और नॉर्थ कोरिया की कैपिटल है वो मैप में कहाँ पे है, that is very important. यहाँ पे एक न्यूज़ है आरबीआई से रिलेटेड, जनरिक न्यूज़ है, लेकिन आपको यह ध्यान रहे कि आरबीआई के गवर्नर शशिकांता दास हैं, तो ये आपको ये नाम याद रहने चाहिए क्योंकि अब हमारी जो तैयारी है मेंस और प्रीलिम्स, प्रीलिम्स को भी हमें ध्यान रखना है, जो जून में प्रीलिम्स होना है, और या बाकी जो बाकी जो एग्जाम्स हैं उनके लिए जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आएंगे उनको भी, वो भी ध्यान में रहना चाहिए। Now this is also very important, financial stability report ये आरबीआई पब्लिश करता है बाई एनुअल। ये क्या होता है, what is FSR that you have to write, आप बताइए कि ये क्या होता है। बाय the way economics में एक बार आपको याद होगा जीडीपी ओडीपी के मैंने क्वेश्चंस दिए थे, वो क्वेश्चंस उस तरीके के आए भी हैं, मैंने पूछा भी था कितने टाइप के जीडीपी होते हैं और क्या क्या जीडीपी हो सकते हैं, तो उसमें आपने रिसर्च किया हो तो वो पंद्रह नंबर के बहुत अच्छा आंसर आप दे के आए होते। अगर कोई इस साल दे रहा मेंस तो वो बहुत अच्छा आंसर दे के आया होगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है उनको हम देखते चले। तो मैंने जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस था वो आपसे पूछ लिया है और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो भी आपको कैसे अपने आंसर को बैलेंस करना है और कैसे पॉजिटिव रहना है चीज़ों को लेके, वो मैंने आपको बता दिया। क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट है लाइफ हो चाहे आपका ओपिनियन हो, थोड़ा पॉजिटिव रहना है, क्योंकि प्रॉब्लम्स तो है ही, प्रॉब्लम ना हो तो फिर कोई बात ही ना हो, वरना प्रॉब्लम नहीं होती। अगर आपके पास नौकरी होती तो आप ये पढ़ ही नहीं रहे होते, आप सुन ही नहीं रहे होते, लेकिन प्रॉब्लम है क्योंकि आपको नौकरी चाहिए, Upsc क्लियर करना है, Ias बनना है, तो इसीलिए आप सुन रहे हैं मुझे, पढ़ रहे हैं आप, तो प्रॉब्लम तो रहेगी, ये ये कोई डिबेटेबल नहीं है, बट हमें पॉजिटिव कैसे रहना है। कोई ये बोल देगा कि आप क्लियर ही नहीं कर पाएंगे और ये नहीं कर पाएंगे, तो ऑब्वियसली वो आपको अच्छा नहीं लगेगा। तो इसीलिए माइंड को पॉजिटिव रखो, चाहे चारों तरफ कितनी भी नेगेटिविटी आपको लगे, but you have to keep your mind positive. Positive रहोगे तो होगा। और एग्जाम्पल इस बार का पेपर कह रहा है मेंस का कि जो बताया जा रहा है उसको ढंग से करो और कोई रोक नहीं सकता है आपको। कई क्वेश्चंस एज it is उसी तरीके के दिख रहे हैं मुझे सारे पेपरों में, बात मैं और करूंगा उन पे, बट आज जो क्वेश्चन पूछा आंसर मेरे को हंड्रेड परसेंट आप करिए, क्योंकि आप अब आप पेपर का जो मैंने एनालिसिस किया है इस साल के, तो आपको समझ में आ गया हो कितना इंपॉर्टेंट है आंसर राइटिंग। और आंसर राइटिंग में आप नहीं लिखना चाहते पूरा मत लिखो कम से कम, लेकिन क्या स्ट्रक्चर है वो लाके मुझे कम से कम कमेंट में लिख दो कि सर ये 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 पॉइंट्स पे हम लोग और लिखेंगे कि ये आर्टिकल, ये आर्टिकल, ये आर्टिकल, ऐसा। जैसे मैंने इंपीचमेंट का क्वेश्चन पूछा महाअभियोग का, तो आप लिख दीजिए इन इन पदों के लिए ये ये प्रावधान है और ये ये कॉन्स्टिट्यूशन। अच्छा, उसमें कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल जरूर लिख दीजिए कि अगर प्रेसिडेंट के बारे में ये ये प्रावधान है और ये ये कौन, ये ये उसका आर्टिकल है, संबंधित आर्टिकल अनुच्छेद ये ये है, आपने लिख दिया। बाकी तो आप उसको एलोबरेट कर लेंगे, क्योंकि एलोबरेट का टाइम भी नहीं होता है। पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है, टू फिफ्टी वर्ड्स है, बिल्कुल टाइम आपको नहीं मिल पाएगा। तो बहुत ज़्यादा फ्लावरी लैंग्वेज आप मेंस में नहीं लिख पाएंगे कि बहुत ज़्यादा दिखावी लैंग्वेज नहीं, आप टू द पॉइंट ही लिख पाएंगे। तो that is to the point, जो आपके मेन पॉइंट है आप वो कम से कम कमेंट में ज़रूर लिख दिया करिए। अगर पूरा आंसर नहीं लिख पा रहे हैं तो कम से कम ये होगा कि आप उसी बहाने आपको रिवाइज होते रहेगा। So keep on doing, keep on writing your answer and for sure जो भी आप एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं क्लियर करेंगे, और नॉलेज के लिए पढ़ रहे हैं तो आपका नॉलेज भी बढ़ता रहेगा इससे। Okay, that's all for today's current affairs and news analysis. Thank you, goodbye.